Daily current news में अभी की खबर है, मशहूर सोशल वर्कर Elaben Bhatt का निधन। प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता Elaben Bhatt का 89 वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे स्वरोजगार महिला संघ यानी SEWA की संस्थापक थी। उन्हें 1977 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, 1984 में राइट लाइवलीहुड पुरस्कार और 2010 में निवानो शांति पुरस्कार से नवाजा गया था। 1996 में उन्हें Gujarat की गरीब महिलाओं को सशक्त बनाने में उनके योगदान के लिए पद्म भूषण अवार्ड दिया गया था। इला भट्ट 2016 से साबरमती आश्रम की चेयरपर्सन भी थीं। कुछ समय पहले तक उन्होंने Gujarat विद्यापीठ की कुलाधिपति के रूप में सेवा की थी, किंतु स्वास्थ्य खराब होने के कारण इसी साल 19 अक्टूबर को उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। आपको बता दें कि Gujarat विद्यापीठ 100 वर्ष से भी अधिक पुरानी है। इसकी स्थापना महात्मा गांधी ने की थी और वे स्वयं इसके पहले चांसलर थे। चलिए जानते हैं Elaben Bhatt के जीवन से जुड़ी कुछ बेसिक बातें। उनका जन्म 7 सितंबर 1933 को Ahmedabad, Gujarat में हुआ था। उनके पिता सुमंत राय भट्ट एक सफल वकील थे, जबकि मां वनीला व्यास महिला आंदोलनों में सक्रिय थी। इन्होंने 1972 में SEWA संगठन की स्थापना की थी, जिसका उद्देश्य गरीब स्वनियोजित महिला श्रमिकों के लिए उत्थान करना था। उन्होंने 1972 से 1996 तक इस संगठन के महासचिव के रूप में कार्य किया था। उन्होंने राज्यसभा सांसद और विश्व बैंक के सलाहकार के रूप में भी काम किया था। Elaben Bhatt वर्ष 2007 में एल्डर्स समूह में शामिल हो गई थी। आपको बता दें कि समूह की स्थापना नेल्सन मंडेला द्वारा मानवाधिकारों और शांति को बढ़ावा देने के लिए की गई थी। उन्होंने महिलाओं को सशक्त करने में अहम भूमिका निभाई, साथ ही कई मुहिम के जरिए महिला अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी।